देखिए, इस वीडियो में मैं आपको वेल्डेड कनेक्शन से रिलेटेड टोटल 38 MCQs कराऊंगा और इससे पहले रिवेटेड कनेक्शन और इंट्रोडक्शन से कुछ MCQs करा दिए गए हैं, वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। Which of the following is a fillet weld? Mitre, square, single J या सिंगल बेवल? तो माइटर जो है ये फिलेट वेल्ड का एक टाइप है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लेफ्ट साइड में है ये फिलेट वेल्ड के टाइप हैं। तो ये रहा माइटर वाला जो सबसे सिंपल होता है, जिसमें ये सीधी लाइन आती है। और जो कॉनकेव और कॉन्वेक्स हैं इसके दो और टाइप, वो इनकी शेप की वजह से होते हैं। जो अंदर धंसा हुआ है वो कॉनकेव और जो बाहर उभर बाहर उभर के आ रखा है वो कॉन्वेक्स। और बाकी जो single J, single bevel, single V ये जो दे रखे हैं ये बट जॉइंट होते हैं और इनकी रेस्पेक्टिव यहाँ पे पिक्चर्स भी दे रखी हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा माइटर वाला। The design capacity of a weld is reduced when the length of the welded joint is greater than dash times the weld thickness. यानी वेल्ड की जो डिज़ाइन कैपेसिटी है वो कम हो जाती है जब उसकी लेंथ उसकी थिकनेस से कितनी ज़्यादा हो जाए। सो that is 150। ये एक कोडल प्रोविज़न है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। If the maximum length of the side welds transferring shear along its length exceeds 150 times the throat size of the weld, the reduction in weld strength as per the long joint should be considered. और कितना किया जाएगा, क्या-क्या किया जाएगा, वो अगले क्लॉज में बता रखा है 10.5.7.3 में। ठीक है, खैर वो हमें अभी नहीं जानना है, सिर्फ इतना जानना है कि डिज़ाइन स्ट्रेंथ कम कब होगी, जब वेल्डिंग की लेंथ उसकी थिकनेस से 150 गुना से ज़्यादा चली जाएगी। वेल्डिंग की लेंथ ऐसे में देखी जाएगी, थिकनेस जो उसका क्रॉस सेक्शन देखा जाता है ऐसे में। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। Partial safety factor for shop welding and field welding are, तो ये होते हैं 1.25 और 1.5। शॉप का आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि शॉप है तो वहाँ पे थोड़ा सा कम लिया जाता है, तो 1.25 उसके लिए लिया जाएगा और फील्ड के लिए 1.5 लिया जाएगा। जैसे हम स्टील और कंक्रीट में लेते हैं, स्टील में थोड़ा कम लेते हैं और कंक्रीट में थोड़ा ज़्यादा लेते हैं, क्योंकि स्टील शॉप में या फैक्ट्री में बनता है, जबकि कंक्रीट को जनरली फील्ड में ही बनाते हैं। और ये रही वो टेबल जिसमें ये दे रखे हैं पार्शियल सेफ्टी फैक्टर। जो इस सवाल में पूछा गया है वो है आखिरी वाला, यहाँ पर देख सकते हैं चौथे का जो डी है वेल्ड का, शॉप के लिए 1.25 और फील्ड के लिए 1.5। चलिए, कभी आप भूल जाएं कि कौन सा किसका था तो बस ऐसे ध्यान रखिएगा कि शॉप का जो है वो कम होगा और फील्ड का ज़्यादा होगा।
The minimum size of fillet weld is, तो फिलेट वेल्ड का कम से कम साइज जो है वो थ्री एम एम होना चाहिए। कहाँ से? देखिए इसकी टेबल आती है एक जो थिकनेस के हिसाब से बताई जाती है कि जो प्लेट की थिकनेस है अगर वो दस एम एम तक है, यानी दस एम एम भी है अगर, तो भी तीन लिया जाएगा, ग्यारह से बीस है तो पाँच लिया जाएगा। अब यहाँ पे ग्यारह से बीस का मतलब है कि दस से ज़्यादा है तो फिर पाँच की तरफ आ जाएगा ये। इसी तरह से बीस से ज़्यादा है तो फिर छः में आ जाएगा, बत्तीस से ज़्यादा है तो आठ लेते हैं फर्स्ट रन में, उसके बाद टोटल दस एम एम तक कर लेते हैं, जैसा इस फिगर में दिख रहा है यहाँ पर। तो मिनिमम इसमें कौन सा हो गया, थ्री एम एम वाला, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। The size of normal fillets shall be taken as the dash weld leg size. तो फिलेट वेल्ड में जो इसकी पिक्चर है यहाँ पर, ये जैसे फिलेट वेल्ड का कोई क्रॉस सेक्शन है तो इसमें ये वाली जो साइड है जो प्लेट से लगी हुई है, जैसे ये कोई प्लेट है इधर, इसमें हमने वेल्डिंग करी तो ये वेल्डिंग मटेरियल ही तो है यहाँ पर, तो इस इन दोनों में से जो ये है और जो ये है, इन दोनों में से जो छोटा होता है उसे हम फिलेट वेल्ड का साइज़ मानते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, minimum weld leg size. Among the following options as per IS 800 2007, in case of lap joints, usually the minimum lap should not be less than. ये भी कोडल प्रोविज़न है, सीधा इसी को पढ़ लेते हैं लैप जॉइंट के लिए। In the case of lap joints the minimum lap should not be less than four times, should not be less than four times the thickness of the thinner part और फोर्टी एम एम। तो यहाँ पर जो बात कर रखी है वो फोर टाइम्स वाले के रेस्पेक्ट में कर रखी है, the thickness of the thinner part. So option C सही हो जाएगा जब आप पढ़ेंगे इनको एक एक करके, four times the thickness of the thinner part joint. ठीक है, पहला गलत क्यों होगा, क्योंकि वेल्ड बोला गया है यहाँ पे, कहाँ गया ये पहला गलत है क्योंकि वेल्ड बोला है, लेंथ ऑफ वेल्ड नहीं होगा, थिकनेस ऑफ थिनर पार्ट होगा, जो प्लेट कम पतली है उसका, उसके चार गुने से कम। The maximum size of the fillet weld for a plate of square edge is, तो स्क्वायर एज के केस में 1.5 mm कम कर दिया जाता है। जैसे ये कोई प्लेट है ऊपर और ये कोई नीचे है दूसरी प्लेट, इन पे हम यहाँ पे वेल्डिंग कर रहे हैं, तो यहाँ से अगर ये वाला पोर्शन जो है इसको मैं थोड़ा बड़ा करके बनाऊँ अगर ऐसे करके, ये जहाँ पे गोला कर रखा है, तो ये इतने हिस्से पे आप वेल्डिंग कर सकते हो मैक्सिमम, यहाँ से आपको 1.5 mm छोड़ना पड़ेगा, राइट। तो यही बोला जाता है इसमें स्क्वायर वाले में। स्क्वायर का पता कहाँ से चल रहा है, ये ये स्क्वायर की टाइप का बन रहा है यहाँ पे, तो 1.5 mm कम करते हैं स्क्वायर में। राउंड होगा तो उसमें थ्री फोर्थ लेते हैं, उसका सवाल आगे देखने को मिल जाएगा।
If allowable shear stress in weld is 90 newton per mm square, the strength of a standard 5 mm size flat weld per metre length would be. तो शेयर स्ट्रेस दे रखी है 90 और वेल्ड का साइज दे रखा है 5 एम एम। अब देखिए जो फॉर्मूला होता है, जो जनरल फॉर्मूला है, वो होता है स्ट्रेंथ का P बराबर F S into A. F S इसमें शेयर स्ट्रेस है या अलाउेबल शेयर स्ट्रेस, और जो ए है वो एरिया है। तो एरिया जब डायरेक्ट ना दे रखा हो तो इसको लेंथ इंटू थिकनेस से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इसमें भी जो थिकनेस है वो डायरेक्ट नहीं दे रखी है, इसमें वेल्ड का साइज़ दे रखा है। तो वेल्ड के साइज़ में एक कांस्टेंट होता है के, उसकी जब मल्टीप्लाई होती है तब टी निकलता है। टी बराबर होता है के इंटू एस। अब ये के की वैल्यू जो है ये डिपेंड करती है, अलग अलग केसेस में अलग अलग होती है। तो यहाँ पे जो पाँच एम एम दे रखा है वो एस दे रखा है, साइज़ ऑफ वेल्ड। इसमें आप 0.7 की मल्टीप्लाई जब करेंगे तब आपको टी मिलेगा। और ये 0.7 कहाँ से आया, ये के की वैल्यू होती है, ये अलग अलग एंगल के लिए अलग अलग होती है, तो वो मैं आपको आगे क्वेश्चंस में बता दूंगा। फिलहाल आप इतना ध्यान रखिए, के की वैल्यू 0.7 ली गई है यहाँ पे, बाकी जो चीज़ें जैसी दी गई हैं वैसी ली गई हैं। ये 90 एम एम था, ये एक मीटर था, तो एक मीटर को एम एम में बदल दिया हज़ार, और पाँच एम एम इसका साइज़ था। तो टोटल जो है वो अपने आप न्यूटन में आएगा और किलो न्यूटन में हो जाएगा 315। 315 होगा सही आंसर, तो उसके हिसाब से हम बी ऑप्शन को सही मान लेंगे। Weakest section in a fillet weld is, तो सबसे कमज़ोर सेक्शन जो है वो माना जाता है उसका थ्रोट, ठीक है, जो इस तरह से जैसे ये वेल्डिंग का क्रॉस सेक्शन है तो ये जो उसका थ्रोट है ये वाला, ये सबसे वीक माना जाता है, होता है मतलब। The shortest distance from the root of the fillet weld to the face of the diagrammatic weld is known as, तो ये है इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस की डेफिनेशन। यहाँ से ये रूट से और यहाँ तक की ये वाली बोली जा रही है, तो ये हो जाएगी effective throat thickness. Diagrammatic weld उसी लाइन के लिए बोला जा रहा है। Which of the following methods is largely used for welding of rails in workshops? तो ये होता है flash weld, flash butt welding. आप अगर इसको गूगल करेंगे तो आपको बहुत सारी पिक्चर्स मिल जाएंगी जहाँ पर लोग क्या कर रहे हैं कि दो रेल्स को जोड़ रहे हैं with the help of flash butt welding, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर होगा। In case of weld using lap joints, the minimum lap should not be less than 4 times the thickness of the thinner part joint और T M M, whichever is more, where T is. अब अभी मैंने आपको कोडल प्रोविज़न बताया था, यही सब लिखा हुआ था उसमें, और जॉइंट के बाद लिखा हुआ था और फोर्टी एम एम, ये देख सकते हैं। तो ऐसा ही था यहाँ पे।
ठीक है, ये in case of lap joints minimum lap should not be less than 4 times the thickness of the thinner part joint और 40 एम एम। तो एक सवाल था जहाँ पे 4 टाइम्स के रेस्पेक्ट में पूछा था, इस सवाल में 40 एम एम के रेस्पेक्ट में पूछा है। तो ये जो टी है ये हो जाएगा 40 M M. Two structural steel plates of thickness, thicknesses 12 M M and 14 M M are to be welded together. What will be the maximum size of the fillet weld? तो जो थिनर पार्ट, जो थिनर वाली है यहाँ पे वो है 12 एम एम की, और स्क्वायर दे नहीं रखा है तो स्क्वायर ही मान के चलेंगे, जो जनरली जो होते हैं स्क्वायर और राउंड, तो स्क्वायर वाला मानेंगे। और जैसा कि अभी हमने देखा था 1.5 एम एम हम लेस कर देते हैं, मतलब अगर 12 एम एम की प्लेट है तो मैक्सिमम हम उसमें साढ़े दस एम एम तक वेल्डिंग कर सकते हैं। यही हमसे पूछा जा रहा है, maximum size of fillet weld that is 10.5 M M. What will be the minimum size of fillet weld if the plate thickness is less than 10 M M? तो ये टेबल आपको बताई थी, 10 एम एम तक होगा, अगर 10 एम एम तक होगा तो तब लिया जाएगा 3 एम एम, 10 भी होगा तब भी 3 लिया जाएगा, तो 3 हो जाएगा। The effective length of a weld is taken as the actual length, और उसके बाद क्या होगा, minus twice the size of weld, यानी फिलेट वेल्ड में जो इफेक्टिव लेंथ होती है, एल इफेक्टिव जिसे कहते हैं, एल इफेक्ट, एल इफेक्टिव, ये निकलती है किससे, एक्चुअल लेंथ से, और माइनस करते हैं उसमें से टू एस। टू एस का मतलब है twice the size of weld. The strength of a butt weld is about 70 to 90% of the main member, equal to than of the main member, equal to और more than than that of the main member, या फिर more than that of the main member. तो चाहे फिलेट वेल्ड हो चाहे बट वेल्ड हो, दोनों में क्या होता है कि जो ओवरऑल स्ट्रेंथ है वो या तो मेन मेंबर के बराबर होगी या फिर उससे ज़्यादा होगी, कम नहीं होगी। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, इक्वल या फिर more than. Which of the following is incorrect about the minimum size of the single run fillet weld? गलत कौन सा है? तो 3 M M for thickness up to including 10 M M, बिल्कुल ये सही है, 10 एम एम तक के लिए 3 एम एम लिया जाएगा। और 5 M M for the thickness of 11 to 20, 6 M M for the thickness of, uh, 21 to 32। तीनों पॉइंट सही लिखे हुए हैं, तो गलत तो कोई नहीं है इसमें से, और हमें गलत पूछा गया है तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा कि कोई भी इनमें से गलत नहीं है। बाकी ये टेबल है, इस ये जो सारे पॉइंट, यही चीज़ें वहाँ पे लाइन की फॉर्म में लिखी हुई है। Effective throat thickness and size of weld are connected as, यानी कि ये किस रिलेशन में होते हैं, तो ये तो अभी हमने देख ही लिया था एक न्यूमेरिकल में, टी बराबर होता है के इंटू एस।
ठीक है। और ये जो के है इसकी वैल्यू एंगल के हिसाब से बदलती है, तो जनरली जो एंगल है वो 60 से 90 होता है। अच्छा, ये एंगल कौन सा होता है? एंगल पूरा एंगल होता है। जैसे ये कोई क्रॉस सेक्शन दिख रहा है फ्लैट वेल्ड का, तो ये वाला एंगल देखा जाता है पूरा, ठीक है। कई जगहों पे थीटा ऐसा आधे पे लिखा होता है, पर एंगल ये पूरा ही माना जाता है यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा, 60 टू 90 के लिए 0.7 है। फिर इसी तरह से जब एंगल बढ़ता है तो इसकी वैल्यू कम होती चली जाती है, कितनी होती है वो आप देख सकते हैं टेबल में, ठीक है। थीटा, और यहाँ टेबल से हम ये भी देख सकते हैं थीटा की मिनिमम वैल्यू 60 है और मैक्सिमम वैल्यू 120 है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि theta is a complete angle, वही जो मैंने अभी बताया। न्यूमेरिकल करेंगे तो थीटा को पूरा मान के चलेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन में हो सकता है आपको 45 दे रखा हो ये वाला पोर्शन, तो एंगल वहाँ पे पूरा बनेगा 90 का, क्योंकि 60 से कम तो वैसे भी नहीं होता। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। The types of weld use to connect two plates at a lap joint is called. तो फ्लैट वेल्ड में ही होगा ऐसे लैप जॉइंट को कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। अब अगर डायग्राम बन पाए सही तो इस तरह से दो प्लेट है, अगर इनको जोड़ना है कहीं पर तो ये फ्लैट वेल्डिंग ही तो होगी यहाँ पर। The flat weld whose axis is parallel to the direction of the applied load is known as. तो इसको आप डायग्राम से समझिए। देखिए अगर पीछे कोई प्लेट है, उसके ऊपर कोई प्लेट लगानी है, तो जो डायगोनल में आएगा वो तो डायगोनल फ्लैट वेल्ड होगा, और तो ये तो आप आराम से याद रख सकते हैं। लेकिन ध्यान क्या रखना है, जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उस डायरेक्शन के पैरेलल जो साइड होगी वो होगी साइड फ्लैट वेल्ड, चाहे ऊपर वाली हो चाहे नीचे वाली हो, दोनों किस में आएंगी, साइड फ्लैट में, और जो परपेंडिकुलर होगी वो एंड फ्लैट में होगी, ठीक है। दोबारा सुन लीजिए, डायगोनल वाली तो सबसे अलग है, वो दिखी जाएगी, और जो पैरेलल जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उसके पैरेलल जो होगी वो होगी साइड फ्लैट वेल्ड, और उसके परपेंडिकुलर जो होगी वो होगी एंड फ्लैट वेल्ड। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, अप्लाइड लोड के पैरेलल, तो साइड फ्लैट हो जाएगा। For a standard 45 degree flat the ratio of size of flat of throat thickness is. Ratio पूछा गया है साइज का और थ्रॉट थिकनेस का। साइज का मतलब है एस, थ्रॉट थिकनेस का मतलब है टी। एस और टी का रेशियो पूछा हुआ है। टी बराबर होता है के के इंटू एस, टी बराबर होता है के इंटू एस। तो टी और एस का रेशियो पूछा हुआ है, बल्कि एस अपॉन टी पूछा हुआ है। और के अगर आपको पता चल जाए तो ये रेशियो निकल जाएगा। तो के पता चलेगा कहाँ से, जो एंगल दे रखा है वो 45 दे रखा है, तो कंप्लीट एंगल हो जाएगा 90 का। 90 के लिए के लिया जाता है 0.7। अभी हमने टेबल में देखा था 60 से 90 के केस में के लिया जाएगा 0.7। सो ये यहाँ पे हो जाएगा। और क्योंकि हमें एस अपॉन टी पूछ रखा है तो वन अपॉन जीरो पॉइंट सेवन होगा, और सॉल्व करेंगे वन पॉइंट फोर वन समथिंग आएगा। इसको हम रूट टू लिख सकते हैं।
ऑलमोस्ट रूट टू की वैल्यू होती है। सो एस और टी का जो रेशियो होगा वो रूट टू इंटू वन हो जाएगा। कभी आपसे उल्टा पूछ सकता है, टी और एस का पूछ सकता है रेशियो, तो उस टाइम ये बदल जाएगा, तब वन और रूट टू हो जाएगा फिर, ठीक है। तो यहाँ पर रूट टू और वन होगा। The actual thickness of a butt weld when compared with the thickness of the plate is, तो एक्चुअल थिकनेस बट वेल्ड की कम होती है। ऐसा माना जाता है कि जैसे ये बट वेल्डिंग कर रहे हैं आप कहीं पर, तो जब ये बट वेल्डिंग होगी तो ये पूरी तरह से पेनिट्रेट नहीं हो पाता है नीचे तक, कुछ हिस्सा रह जाता है। So actual thickness is less, किससे? प्लेट की थिकनेस से। The effective throat thickness of a fillet weld is, क्या होती है effective throat thickness? Equal to the size of weld. Equal तो हमेशा नहीं होती है, इक्वल तो होती नहीं है, के इंटू एस होता है। ऑप्शन डी है पॉइंट सेवन टाइम्स, तो पॉइंट सेवन टाइम्स होती तो है, लेकिन सिर्फ तब होती है जब साठ से नब्बे का एंगल बन रहा हो। अगर ये एंगल बढ़ा दिया जाए तो ये फिर कम हो जाता है, क्योंकि इसकी वैल्यू गिरती है ना के की। तो ये ऑप्शन पूरी तरह से सही नहीं है। तो सबसे सही ऑप्शन कौन सा है? B, a function of the angle between the fusion sides. जो एंगल है यानी जो थीटा है उसका एक फंक्शन है वो जो इफेक्टिव थ्रॉट थिकनेस है, ठीक है। इफेक्टिव थ्रॉट थिकनेस जिन दो चीज़ों पर डिपेंड करती है वो है के और S. Effective throat thickness of fillet weld depends upon weld size यानी एस और angle between fusion faces. Angle तो थीटा है और थीटा से निकलता है के, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो थीटा पे डिपेंड कर रहा है। जब थीटा बदलेगा तो के बदलेगा, ठीक है। तो बात एक ही है, हम बोल तो कुछ भी सकते हैं, लेकिन सही तरीका ये रहेगा कि जो टी है वो थीटा पे डिपेंड करता है, थीटा बदलेगा तो के बदलेगा और एस पे तो खैर डिपेंड करता ही है। तो हम कह सकते हैं कि T is a function of theta, यहाँ पर थीटा की बात हो रही है। Which one of the following is the mode of failure in a fillet weld material? Fillet weld shear में फेल होता है। The size of a fillet weld is indicated by, उसका साइज बताते हैं हम किससे, जो ट्रायंगल है उसकी छोटी वाली साइड से। यहाँ पर तो छोटा बड़ा कुछ नहीं लिखा हुआ, यहाँ लिखा हुआ है side of the triangle of fillet, बिल्कुल सही है, लेकिन और, और प्रिसाइजली पूछे तो क्या हो जाएगा, जो उसकी स्मॉलर साइड है। The transverse fillet welds are designed for, transverse fillet weld ये शेयर स्ट्रेंथ के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं, उसका नाम ही सजेस्ट कर रहा है। Which of the following does not describe a weld type, तो कौन सा है जो वेल्ड टाइप नहीं है? Butt weld type, plug weld, lap weld, लेकिन जिग जैग क्या होती है, रिवेटिंग होती है, तो ये हो जाएगा। Fillet weld is not recommends if the angle between fusion faces is, Less than 45, greater than 120, less than 60 या ग्रेटर देन 145। अब देखिए हमारा जो थीटा है वो 60 से कम नहीं होना चाहिए, यानी मिनिमम वैल्यू है उसकी 60 और 120 से बड़ा भी नहीं होना चाहिए। तो इसके हिसाब से जो पहला ऑप्शन है वो मेल नहीं खा रहा यहाँ से। लेस भाई 60 से कम नहीं होना चाहिए तो ठीक है, 45 से कम भी नहीं होना चाहिए, पर 48 का क्या हुआ फिर, 50 का क्या हुआ फिर, ये तो इसी में आ गए ए में, ठीक है, तो ये इसलिए गलत है ए। बी क्या है, ग्रेटर देन 120 और हाँ नॉट में पूछा हुआ है ना, हाँ नॉट रिकमेंड, तो बिल्कुल तो बी सही हो जाएगा कि भाई 120 से ज़्यादा होगा तो नहीं रिकमेंड करेंगे। सी भी सही हो जाएगा कि 60 से कम होगा तो नहीं रिकमेंड करेंगे। डी फिर वही गलत हो जाएगा, 145 से बड़ा तो नहीं होना चाहिए पर 140 होगा तो फिर तो ये भी तो गड़बड़ है, 120 से बड़ा नहीं होना चाहिए। सो ओवरऑल ए और डी गलत है, तो सही कौन से हैं, बी और सी, तो बी और सी हैं ऑप्शन सी में, ये बता चुका हूँ मैं आपको, तो ऑप्शन यहाँ पे सी सही हो जाएगा। The strength of fillet weld is, again same question, वहाँ पे बट वेल्ड के लिए था, यहाँ पर फिलेट वेल्ड के लिए है, तो इसकी स्ट्रेंथ जो है मेन मेंबर के बराबर या उससे ज़्यादा मानी जाती है, यानी मिनिमम वैल्यू जो होगी वो इक्वल टू मेन मेंबर होगी। The throat in a fillet weld is larger side of the triangle of the fillet, hypotenuse of the triangle of the fillet, smaller side या फिर perpendicular distance from the root to the hypotenuse. Option D बिल्कुल सही है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम रूट। तो परपेंडिकुलर कौन सा, ये जो लाइन है इस पे जब हम कोई परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे वो इस परपेंडिकुलर की बात की जा रही है, कहाँ से, रूट से लेके और यहाँ तक, तो यही होती है effective throat thickness. Option D सही हो जाएगा, perpendicular distance from the root to the hypotenuse, hypotenuse तक ही हो रही है वहाँ पे। Two flats 110 mm by 16 mm and 110 mm by 12 mm are welded by double V butt weld. If permissible stress is 142, the strength of weld will be. तो यहाँ पर स्ट्रेंथ का ही फॉर्मूला लगेगा, P बराबर एफ एस इंटू ए, और अगेन मैंने बताया था आपको एरिया को लेंथ इंटू थिकनेस लिख सकते हैं। एफ एस तो दे रखा है 142, इफेक्टिव लेंथ भी 110 दे रखी है, दो जो फ्लैट दे रखे हैं दोनों में 110 ही है, तो कोई सी भी ले सकते हैं, लेकिन जो थिकनेस लेंगे वो कम वाली लेंगे, एक में शायद 14 थी, एक में 12 थी, देख लेते हैं, नहीं एक में 16 है, एक में 12 है, तो सोल सोलह और 12 में से किसे लेंगे जो कम वाली है, तो 12 ले लेंगे।
सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा एक सौ सैंतालीस लाख चार सौ चालीस न्यूटन, और इसको किलो में बदल देंगे तो 187 हो जाएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। The effective length of fillet weld should not be less than, effective length जो है वो कितने से कम नहीं होनी चाहिए। अब जो इसका जनरल फॉर्मूला था वो तो वही था कि एल इफेक्टिव बराबर होना चाहिए एल माइनस टू एस, ये तो फॉर्मूला है, पर ये कितने से कम नहीं होना चाहिए। तो ये फोर, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है कितने से कम नहीं होना चाहिए, फोर एस से, इससे कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। Should not be less than four times weld size, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेम द वेल्डेड जॉइंट, तो क्या दिख रहा है ये, कॉर्नर, एज, बट या लैप। तो लैप जॉइंट ही तो है ये, एक दूस-, एक प्लेट दूसरे प्लेट के ऊपर लैप हो रखी है इस तरह से, ये एक प्लेट है दूसरी उसके ऊपर लैप कर रखी है, ये लैपिंग हो रखी है यहाँ पे, ठीक है। बट में तो सीधा ऐसे जोड़ते हैं आमने सामने से। The minimum length of butt weld shall be, minimum length कितनी होती है बट वेल्ड की, इसका भी कोडल प्रोविज़न है। The effective length of butt weld shall be taken as the length of the continuous fillet weld but not less than four times the size of the weld, ठीक है। कितनी होनी चाहिए वो तो ऊपर लिखा हुआ है, पर कितने से कम नहीं होनी चाहिए, that is four times of the size of weld. तो four times of the size of weld, सीधा सीधा क्वेश्चन उठ के आते हैं कोड से। The minimum length of intermittent fillet weld shall be, again codal provision, ये इंटरमिटेंट वेल्ड का है, यहाँ देख सकते हैं। Unless otherwise specified, the intermittent fillet welding shall have an effective length of not less than 4 times the weld size with a minimum of 40 mm. इन दोनों में से जो भी क्या होगी shall not be less than, इनसे कम नहीं होनी चाहिए। तो इन दोनों में जो बड़ा होगा वो ले लेंगे, उल्टा होता है ना, तो 4 टाइम्स 40 mm और 4 टाइम्स दोनों हो जाएंगे, ठीक है। In the fillet weld the weakest section is, ये तो हो चुका है, थ्रोट, थ्रोट हो जाएगा। In design of fillet weld, size of weld for founded toe of rolled section must not be more than dash of the thickness of the toe. तो जैसे हमने स्क्वायर में पढ़ा था, ये स्क्वायर है तो इसमें 1.5 mm से ज़्यादा नहीं हो, सॉरी मतलब 1.5 mm छूटना चाहिए किनारे से। जैसे 12 mm वाला सवाल था तो मैक्सिमम उसमें साढ़े दस एम एम ही हम कर सकते हैं वेल्डिंग। ठीक उसी तरह से जब राउंड में हो, जैसे टो बोला गया है ना, जब राउंड में हो कोई तो उसमें 3/4 होता है। राउंड में जो मैक्सिमम वेल्डिंग है वो 3/4 तक होती है, ठीक है। तो ये हो जाएगा three by four T, T यानी thickness of the toe. The partial safety factor for field welding is, तो अगर अलग से पूछा जाए तो फील्ड के लिए मैंने बता दिया था आपको 1.5 होगा, शॉप के लिए 1.25, ये वही टेबल है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। ऑल राइट, ये थे 38 MCQs। अगर आपको कोई डाउट है तो आप ज़रूर उसे कमेंट में लिखें, और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।